हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग आइडिया लेकर के आई हूँ। देखिए क्या होता है, बहुत बार हमारी शर्ट जो होती है वो फेवरेट होती है और कॉलर में से इस तरीके से फट जाती है और उसको हम फेंकना भी नहीं चाहते हैं, तो आप इस तरीके से उसको वापस नया बना सकते हो। कोई आपको अलग से कपड़े की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी झंझट नहीं करना है, आपको सिर्फ एक सिलाई लगानी है इसके ऊपर और बिल्कुल पहले की तरह जो है ये नई हो जाएगी। आप देख सकते हो वीडियो के अंदर बिल्कुल नई हो गई है फिर से हमारी शर्ट। तो आप भी अपनी शर्ट को इस तरीके से नया बना सकते हो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ से इस तरीके से आपको ये सिलाई नज़र आ रही है, यहाँ पर आपको ये वाली सिलाई खोलनी है और इस सिलाई को खोलते टाइम आपको बिल्कुल सावधानी रखनी है, बिल्कुल भी आपका जो है शर्ट में कट नहीं लग जाए। इसके लिए आपको जो है यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने ये टाके तोड़ने का छोटा सा ये टूल होता है, इसको लिया मैंने और इसको देखिए यहाँ पर मैं इस तरीके से छोटा सा टाका तोड़ा मैंने और फिर देखिए मैं हाथ से खींच के इसको यहाँ से इस तरीके से जो है हटा रही हूँ। अगर आपकी शर्ट कॉटन की है और आपको लगता है कि रिस्क हो सकती है कि शर्ट फट नहीं जाए कहीं से, तो आप जो उसको हाथ इस तरीके से आसानी से एक एक टाके को तोड़ सकते हो। तो आपको टाका तोड़ते टाइम बिल्कुल सावधानी रखनी है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, नहीं तो शर्ट फट सकती है कहीं से भी। आप खींचातानी करोगे और कॉटन की शर्ट है तो फट सकती है, तो आपको सावधानी से ये सिलाई खोलनी है। एक सिलाई खोलने के बाद देखिए फिर हमारे पास एक सिलाई और बच जाती है, तो उसको भी हमें सावधानी से खोलना है। तो देखिए इस तरीके से हम इसको खोल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि आने वाली हर एक ऐसी नई नई वीडियो जो होती है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरी शर्ट का, पूरी कॉलर को जो है शर्ट से अलग कर दिया है। लास्ट में क्या होता है, यहाँ पर देखिए दो तीन बार सिलाई चलाई हुई होती है तो ये थोड़ी सी जो है कठिन होती है यहाँ से खोलना, तो लेकिन हम सावधानी से खोलेंगे तो आसानी से खुल जाएगी। तो देखिए कितनी फट गई है कॉलर इसकी, लेकिन बाकी की शर्ट आप देख सकते हो बिल्कुल नहीं पड़ी है। तो इस तरीके से देखिए कॉलर शर्ट को सीधा रखा और कॉलर की फटी हुई साइड हमने ऊपर रखी है। अब देखिए हमको क्या करना है, किस तरीके से पकड़ना है। यहाँ से देखिए शर्ट सीधी है तो अब नीचे वाला पार्ट पकड़ेंगे हम कॉलर का और यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और अब इसके ऊपर हमें लगानी है सिलाई। और सिलाई लगाते टाइम हमको क्या ध्यान रखना है कि हमको जो है कॉलर के ऊपर सिलाई का जो निशान है और शर्ट के ऊपर जो सिलाई का निशान है, हमको उनको दोनों को आपस में अच्छे से मिलाते जाना है और अच्छे से जो उसके ऊपर सिलाई लगाते जाना है। सिलाई हमारी टेढ़ी मेढ़ी नहीं आनी चाहिए, तभी जो है ये कॉलर फिनिशिंग से लगकर आएगी। तो इस तरीके से देखिए हमको जो है पकड़ते जाना शर्ट को और कॉलर को और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगाने के, ये वाली सिलाई लगाने के बाद मैं आपको फिर दिखाती हूँ कि दूसरी सिलाई हमको किस तरीके से लगानी है।
और एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आपको जो है आपके झोल नहीं आना चाहिए बिल्कुल भी, ऊपर वाले कपड़े में न नीचे वाले कपड़े में आपको इक्वल पकड़ना है, बिल्कुल भी नहीं खींचना है कपड़ा कौन सा नीचे वाला न ऊपर वाला। अब देखिए इसको पलट कर ऊपर की तरफ करेंगे और अब देखिए जो सिलाई मार्जिन है उसको अंदर की तरफ दबाएंगे यहाँ पर और इसके ऊपर अब हम सिलाई चला देंगे। किनौर की सिलाई लगाएंगे ये हम बिल्कुल, और सिलाई मार्जिन को अंदर दबाते जाएंगे। और ये पहले से ही जो है प्रेस करके बैठा रखी है कॉलर को अच्छे से, तो बिल्कुल फिनिशिंग से ये सिलाई लग जाएगी, बिल्कुल आसानी से लग जाएगी। तो इस तरीके से देखिए हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है ये वाली। अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर इसको दूसरी साइड जो है इसके ऊपर करेंगे अब इस तरीके से। और अब एक सिलाई हमको दो पॉइंट की दूरी से, जो हमारी पहले से सिलाई लगी है उससे दो पॉइंट की दूरी से अंदर की तरफ, मतलब कॉलर की तरफ, हमको एक सिलाई इसके ऊपर और लगा देनी है। इससे ये कॉलर अच्छे से बैठ जाएगी। तो आप देख सकते हो कितना आसान तरीका था इसको रिपेयर करने का। अब मैं दिखाती हूँ फाइनल लुक आपको कि ये किस तरीके से जो हमारी कॉलर फिर से नई हो गई है। ये देख सकते हो आप, फिर से जो है ये कॉलर हमारी नई हो गई है, फटा हुआ भाग अंदर की तरफ चला गया है और अंदर वाला पार्ट तो किसी को नज़र भी नहीं आता है। तो इस तरीके से आप अपनी फेवरेट शर्ट को फिर से रिपेयर करके रीयूज कर सकते हो। अब आप इसको डोनेट भी कर सकते हो, अब आप इसको पहन भी सकते हो। तो इस तरीके से कॉलर फटने से आप शर्ट को फेंकने की बजाय इस तरीके से रिपेयर करके यूज कर सकते हो। तो मैं उम्मीद करती हूँ आज का ये आइडिया आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो फिर से बोल रही हूँ, लाइक करना, कमेंट करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब लोग खुश रहिए, मस्त रहिए। बाय।